दोस्तों आज के वीडियो में मैं आपको बताऊंगी किया आप जानते हैं कड़ी लिव से हम अपने बालों को काला कर सकते हैं दोस्तों अगर छोटी उमर में आपके बाल जल्स फेद होने लग गए हैं तो आप कड़ी लिव यूज कीजिए इसके इस्तेमाल से आपके बाल काला होना शुरू हो जाएंगे आज मैं आपको कुछ ऐसे टिप्स बताऊंगी जिसकी मदद से आपके बाल जल्स जल्स आपके बाल काले होना शुरू हो जाएंगे बालों की सभी प्रॉब्लम्स खत्म हो जाएंगी जैसे कि इचिंग, डैंडर्फ, बालों का तूटना, जढ़ना, ब्रूसी की प्रॉब्लम्स सब खत्म हो जाएगा सबसे पहले आप लेजिए 200 ml नारिल का तेल और उसमें 5-6 कड़ी लीव्स डाल दीजिए और उसे गरम रख दीजिए जब ये हलकी सेख पर गरम होना शुरू हो जाएग तो दोस्तों गैस बंद कर दें और इसे च्छान के किसी कंटेनर में रख लीजिए जब भी आपने यूज करना है इसे पने बालों की जोलो में अच्छी तरह से मसाज कीजिए 2 घंडे के लिए छोड़ दीजिए और फिर किसी भी हर्बल शांपू से पने बालों को शांपू करें वीक में इसे दो बार जरूर कीजिएगा बहुत ही बेनेफिशल है दोस्तों कड़ी पता में कुछ ऐसे अंटी बेक्टिरियल तत पाए जाते हैं दोस्तों जो आपकी बालों की फंगस को खतम करते हैं बालों में होने वाली रूसी डैंडर्फ इचिंग यह सभी प्रॉब् चमच दहीं में मिक्स करके से अपने बालों की जड़ो में लगाएं ऐसा करने से आपके बालों में डैंडर्फ खतम हो जाएगा बाल बहुत ही जला स्मूद सिल्की हो जाएंगे और बहुत जल्द काले भी होने शुरू हो जाएंगे तो दोस्तों जो नेक्स्ट है थर के भी इस प्रियंट डाल देने हैं और साथ में आपने इसके अंदर डालना है आधा चमच काली मिर्च इस सभी अच्छी तरह से मिक्स करें और फिर गरम रख दीजिए हलकी आज पे इसे गरम करें और फिर ठंडा होने के लिए रखें और किसी कंटेनर में इसे स्टेन कर ल आप इसे कम से कम वीक में दो बार यूज जरूर कीज़ेगा इससे आपकी बालों की ग्रोथ बढ़ना शुरू हो जाएगी और बालों की बहुत सारी प्रॉब्लम से खतम हो जाएगी तो दोस्तों आज में आपको बताये हैं बालों को काला करने के तीन ऐसे टिप्स जो बह लाइक के बटन पर क्लिक जरूर कीज़ेगा और अपने दोस्तों तक इस वीडियो को जरूर शेयर करें ताकि उनका भी हैल्प हो सके और इसके लावा दोस्तों अगर पहली बार मेरा वीजियो देख रहे हैं तो वीडियो के नीचे जो रड़ कलर का सब्स्क्राइब का अपास जल से पहुंँ जाएं तो दोस्तों मिलते हैं अच्छी से इंफ्रमिशन के साथ तब तक गुडबाई